तो भाई बहुत परेशान करते हैं यार। ध्यान से ध्यान से, धीरे धीरे।
हेलो भाई, welcome back to my channel. तो भाई आज अपन टेस्ट करने वाले हैं गाड़ी का ग्राउंड क्लियरेंस टेस्ट, लेकिन वो भी ऐसे वाले इलाके में जहां वाटर लॉगिंग हुई पड़ी है, ठीक है। तो इस वीडियो में मतलब एक बार बाहर के शॉट भी आपको देखने को मिल जाएंगे, ज़्यादातर बाहर के शॉट ही देखने को मिलेंगे। अंदर से मैं थोड़ा कम ही रिकॉर्ड कर पाऊंगा क्योंकि एक ही फ़ोन है, ये अपना फ़ोन लेके नहीं आया। तो अभी देखते हैं कैसे क्या होता है।
तो भाई मज़े आ गए मज़े।
तो भाई अभी जैसे एक आपने एक ऑब्स्टिकल तो देख लिया, पार कर दिया। अभी पीछे ये कोई thar वार वाले हैं, इनको भी क्रॉस करना है। फिर पहले तो इनको जगह देंगे, उसके बाद हम आगे और अपना कंटिन्यू करेंगे वीडियो। पहला ऑब्स्टिकल भाई कुछ पता ही नहीं लगा, लाइक मैंने एसी वगैरह तो ऑफ कर रखा था क्योंकि ऑब्वियस सी बात है पानी वानी से निकालूंगा, एसी वगैरह बंद ही रहना चाहिए तो ही ज़्यादा सुरक्षित रहता है मामला पानी।
इधर डाल ले, इधर से निकल जाएगी
आगे मैं मंदिर आया था, इस मंदिर में, तो इसी मंदिर की साइड से मैं इनको साइड दे दूंगा। उसके बाद में देखते हैं इस ऑब्स्टिकल से इसको निकालना पड़ेगा। एक से तो निकला, सबसे ज़्यादा मुझे वही लगा इस पूरे रास्ते में जो जिस सबसे ज़्यादा जिसमें मतलब पानी और गड्ढा दोनों था। thar वालों का भी पूरा ऐसे मुँह सा टिका हुआ था, लेकिन मैंने तो प्यार से निकाल ली। अब ये वाला तो चलो छोटा सा, ये तो ऐसे ही निकल जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है इसमें। तो भाई thar वालों को तो दी दी साइड। अभी देखते हैं इस वाले ऑब्स्टिकल से अपनी गाड़ी
ना, निकल जाऊंगा मैं, निकल जाऊंगा।
तो निकल जाएगा क्या, या फिर मैं तुझे आगे छोड़ूं फिर?
छोड़, हाँ यहीं छोड़ दे मेरे को। नहीं नहीं,
नहीं यार, वहाँ पे देख, वहाँ पे थोड़ा सा खड्डा है, वहाँ तरफ है।
अरे निकल जाऊँ।
मैं पहले हिमांशु को थोड़ा सा आगे छोड़ देता हूँ एंड then मैं,
एक काम करता हूँ, मैं आगे वाले पे चले जाता हूँ, देख डायरेक्ट वहीं।
हाँ, या फिर मैं पहले तुझे आगे छोड़ देता हूँ, ठीक है, तो वहाँ से पूरा रिकॉर्ड कर लियो इसको, है ना।
ठीक।
तो मैं पहले हिमांशु को आगे छोड़ूंगा, फिर वापस मेरे को बैक लेनी पड़ेगी गाड़ी। वैसे तो यहाँ पे पानी है यार, नहीं है क्या?
अरे मैं निकल जाता यार यहीं से, छोड़ दे तू मेरे को। नहीं है नहीं है, छोड़ दे। अरे छोड़ दे, यहीं चला जाऊंगा मैं साइड साइड से।
चला जाएगा क्या?
हाँ
ठीक है, चला जा फिर। तो भाई इस वीडियो में माइट भी हो सकता है कि आप लोगों को लग सकता है कि जब मैं गाड़ी निकाल रहा हूँ तब अंदर से क्यों नहीं दिखा रहा, तो उसका एक ही रीज़न है, <laughs> ये अपना फ़ोन नहीं ले गया। आप बाहर से रिकॉर्ड करने के लिए कुछ तो चाहिए। तो अभी एक बार मैं काम करता हूँ, आपको अंदर से रिकॉर्ड कर लेता हूँ, फिर मैं बैक रिवर्स लेके फिर मैं वापस से निकाल लूँगा अंदर से, या फिर देखो यहीं छोड़ दूँ ना, पक्का निकल जाएगा ना यहाँ से।
बैक कर ले थोड़ा सा। अरे नहीं नहीं, छोड़ दे तू यहीं। हाँ मैं चला जाऊंगा। हाँ हाँ निकल जाऊंगा मैं।
देख यहाँ पानी वानी काफ़ी भरा हुआ है।
तू है ना मेरे को हॉस्पिटल पहुंचा दियो फिर।
हाँ ठीक है, डूब जाएगा तो हॉस्पिटल ले जाऊँगा तुझे, ठीक है भाइयों। तो भाई इसका समझ नहीं आ रहा, कभी बोल रहा है छोड़ चला जाऊँगा, कभी बोल रहा है छोड़ गया, तो खड्डे है फिर भी।
नहीं यार इधर खड्डे हैं और।
तो मैं इसको पहले आगे छोड़ देता हूँ, चुप रहना, इसको आगे छोड़ देता हूँ। यहाँ से इनसे निकलते तो काफ़ी प्यार से, देखो आरपीएम देख लो, स्पीड देख लो, और ये खड्डा देख लो कितना ज़्यादा है एकदम पूरा।
और आराम से निकल रही है, कोई ऐसा जिसको जोर वोर तो लगाना पड़ ही नहीं रहा।
बैक में फंस जाएगी पर ये ठीक। बड्डो है बहनचोद वीडियो, पानी ज्यादा है वो।
ये ज़्यादा कहाँ से कमी है, तुझे आगे छोड़ दूँ ना फिर तू पूरा रिकॉर्ड कर लियो।
अरे तो पीछे वाला नहीं आएगा, मोड़ आगे।
कैसे मतलब?
अरे तू इतना लंबा वीडियो नहीं बनेगा।
अच्छा तुझे यहीं, अच्छा यहीं छोड़ दूँ तुझे, है ना?
हाँ यही छोड़ दे मेरे को, दो वीडियो आगे से और रिकॉर्ड हो जाएगा फिर।
मुझे रिवर्स लेना पड़ेगा फिर। हाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, तुझे बता दियो कहाँ छोड़ना है।
ठीक, छोड़ दे धीरे।
अभी एक फ़ोन से ही ऐसी दिक्कत आती है, यहीं छोड़ दूँ ना।
हाँ धीरे छोड़ दे, छोड़ दे, यही छोड़ दे। जान दे जान दे जान दे जान दे, ध्यान से ध्यान से, पीछे खड्डा है। क्या क्या करना पड़ता है भाई, यो देखो। और आपको एक लाइक करने में बहुत शर्म आती है क्या? मादर छोड़, पानी पानी हो गया। जान दे जान दे जान दे आन दे। अब बाइक वाले बहुत परेशान करते हैं यार सच में, कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ। बैठने दो चौड़े पग पैर करके। अरे आ जान दे यार, अब ध्यान से ध्यान से, धीरे धीरे, छिट्टे लगेंगे मेरे। अरे मादर चोद, अरे आराम से। देखो भाई वो पूरा पानी पानी हो गया।
बाहर से तो इतने शॉट लिए जाएंगे अब, क्योंकि यहाँ पे मंदिर है ना, तो गाड़ियाँ वाड़ियाँ भी आती रहती है। मैं अंदर से ही दिखा देता हूँ अभी आपको। ये ज़्यादा पानी तो यहाँ पे है नहीं, हाँ छोटा सा ही वीडियो रहेगा ऐसे, ज़्यादा OFFROADING का वीडियो है नहीं। ये देखो यहाँ से पानी ऐसे नॉर्मल जो ये होते हैं ना कीचड़ वीचड़, इनसे तो आराम से निकलती है, इतने प्यार से कि फील ही नहीं होता कुछ इसको कि ऐसा कुछ हो रहा है। मैं एक बार फ्लैश लाइट ऑन कर इसकी, सॉरी हेडलाइट्स ऑन कर लेता हूँ, सॉरी ऑटो पे रखता हूँ मैं इसको, ठीक है।
बहुत गर्मी है यार।
अब आपको अच्छे से दिख जाएगा कितना क्या पानी है, ठीक है। ये फ़ोन ले आता ना तब आपको अंदर और बाहर दोनों भी शॉट मिल जाते जितने भी हमने रिकॉर्ड करे। एकदम ऐसे तो प्यार से निकल रही है, इन छोटे मोटे पानी वाले में कुछ पता नहीं लग रहा। हालांकि खड्डे हैं अंदर, कीचड़ सा है, ऐसे मेरे को पर्सनली फील बताऊं ऐसे लग रहा है जैसे टायर्स जो है ना वो ट्रैक्शन लूज कर रहे हैं, बट वो ट्रैक्शन कंट्रोल कैसे जैसे उसको बनाने की कोशिश कर रहा है, उस वजह से वो थोड़ा सा वो बोलते हैं ना कि पावर ड्रॉप सी लगती है। बाकी हालांकि वैसे देखा जाए तो एकदम अच्छे से परफॉर्म करिए। अब देखो यहाँ पे एकदम खड्डा था, एकदम थोड़ा सा ऐसे लग रहा है टायर ट्रैक्शन लूज कर रहे हैं इसके अंदर। अगर मैं मान लो अगर रोक दूँ ना इस पानी के अंदर, ये अभी जो खड्डा आया उसके अंदर पक्का गाड़ी डेफिनेटली फंस के खड़ी हो जाए, उसमें तो कोई दो राय है ही नहीं।
लेकिन इनसे तो एकदम प्यार से निकल रहे हैं, तो टॉर्क अच्छा खासा मतलब मिल जाता है। ऐसा जैसे छोटे मोटे पानी वाले एरिया में ना फंसती है ना कुछ और। हाँ लेकिन इसके बाद आपको धुलानी ज़रूर पड़ सकती है, उसमें तो देखो कोई डाउट है नहीं। तो अभी ये शायद मेरे ख्याल से लास्ट आएगा ना शायद, यहाँ से यहाँ पे लास्ट पानी वाला वो आएगा वाटर लॉग।
नहीं आगे भी है,
ये भाई लोगों ने ना अपने खेत कब्जाने के लिए जो झाड़ियाँ आदि की बाहर निकाल रखी है ना, ये देखो, इन पे गुस्सा आता है मुझे। मैं इसलिए मंदिर गाड़ी लेके आना पसंद ही नहीं करता, गुस्सा आता है मुझे बहुत ज़्यादा। लेकिन क्या कर सकते हैं। रुक जा दीदी, इसमें कहाँ तेरे को बेड लगाऊँ मैं? नहीं और नहीं है, इतना ही है, ये लास्ट था शायद मेरे ख्याल से।
नहीं आगे एक और है।
कहाँ पे है? यही तो है,
ये पूरा रास्ता जानता हूँ मैं, देख देख छोटे छोटे
मैं नहीं जानता है, तेरे से ज़्यादा ही आता हूँ मैं यहाँ पे। तो ये तो छोटे मोटे हैं, इनसे तो ऐसे निकल जाएगी।
ये और
अब मैन तो वही थे दो अपन ने देख, सबसे पहले जो फर्स्ट वाला था ना वो सबसे ज़्यादा था, उसमें तो thar का भी पूरा का पूरा मुंह अंदर चला गया था। एंड इसका मुझे नहीं पता, मैंने अभी तक क्लिप्स चेक नहीं करी कितना क्या गया है। इतने ही थे मेरे ख्याल से, इससे ज़्यादा तो नहीं है वाटर लॉगिंग वाले एरिया, इतने ही है शायद मेरे ख्याल से।
देखते हैं और
और let's see आगे आए तब तो शायद इतने ही तो थे, मैंने तो इतने ही देखे थे, इससे ज़्यादा तो नहीं है। ये हल्के फुल्के, इनसे क्या फ़र्क पड़ता है, इनसे तो ऐसे ही निकल जाएगी प्यार से।
आगे और है यार, हल्के फुल्के हैं तो।
अब मैं भगा के भी निकाल लूँ, लेकिन मेन बात वो है कि खड्डे तो वे पत्थर वत्थर है, तो अब क्या ही करें। इनमें जोर बहुत आता है जब गाड़ी बड़ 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 आवाज़ आती है, तो कितने प्यार से निकलती है इनमें गाड़ी, एकदम ऐसे फील ही नहीं आता। एक बार मैं आपको बाहर से दिखाता हूँ, उतार कितने प्यार से निकलती है एकदम। सॉरी मैंने नहीं करा अभी, मेरे हाथ थोड़े छोटे हैं, ध्यान रखना। ये देखो कितने प्यार से निकल रही है, ये देखो पता ही नहीं लग रहा गाड़ी को। तो इन छोटे मोटों में तो देखो पता लगता नहीं है, अब कोई बड़ा आ जाए एकदम उसका मैं बोल नहीं सकता, ठीक है। हल्के फुल्के जितने मैंने इस वीडियो में दिखाया ना, एक तो आपने वो फर्स्ट वाला देखा ही होगा कितना ज़्यादा था <laughs> उन सब में तो एकदम प्यार से निकलती है गाड़ी, कोई फील ही नहीं आता। तुझे पता लगा कुछ कि गाड़ी को?
मेरे को चला, मेरे पैर खराब हो गए पूरे।
अच्छा वो तो मतलब तू बाहर था, मतलब जब अब जैसे इन खड्डों से आया बाहर तो वो फील भी हुआ कि गाड़ी को थोड़ा जोर भी पड़ रहा है, नहीं लग रहा ना?
नहीं नहीं,
और जब बाहर खड़ा था तब कैसा लग रहा था कि गाड़ी ऐसे डूबेगी?
साउंड से पता चलता है पानी के।
अच्छा यही था। तो चलो भाई, I hope आपको वीडियो थोड़ा सा पसंद आया होगा, ज़्यादा बड़ा वीडियो तो नहीं है। पसंद आए तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में बताइए आप अपनी राय। Thank you so much.
और लाइक कीजिए।